गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे उपसर्ग किसे कहते हैं। उपसर्ग वे शब्द होते हैं जो शब्दांश मूल शब्द के आगे जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं या उसके अर्थ को बदल देते हैं, वे उपसर्ग कहलाते हैं। यानी इनका अपने आप में कोई भी अर्थ नहीं होता अलग से, लेकिन जब वो किसी अन्य शब्द के साथ जुड़ जाते हैं तो एक अलग ही अर्थ देने लग जाते हैं, एक विशेष अर्थ देते हैं, वो उपसर्ग कहलाते हैं। वे शब्द उपसर्ग शब्द कहलाते हैं। देखिए, जैसे ये उपसर्ग हैं, ये तीन प्रकार के बांटे गए हैं। एक संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग और उर्दू के उपसर्ग। संस्कृत के उपसर्ग हम पढ़ लेते हैं पहले। जैसे देखिए, यहाँ पर निर निर का अपने आप में कोई भी अर्थ नहीं है, लेकिन निर को जब हम किसी अन्य मूल शब्द के साथ जोड़ते हैं, जैसे दोष के साथ जोड़ा तो निर्दोष। वैसे निर का अर्थ होता है बिना, लेकिन अगर आप इसे अकेले में कहो कि मेरे निर, तो आप नहीं बोल सकते उसको, ठीक है। यहाँ पर ये निर जो है दोष के साथ लग गया तो निर्दोष बन गया, निर्बल बल के साथ लग गया निर्बल, यानी बिना बल वाला। यहाँ निर का अर्थ है बिना, तो जहाँ ये जुड़ गया उसका अर्थ होता जा रहा है बिना बल वाला। निर्गुण यानी बिना गुण वाला। इसी तरह से अन्य जो हैं, देखिए यहाँ आपको पहले उपसर्ग दिया है, फिर उसका अर्थ बताया है क्या होता है, और फिर किसी मूल शब्द के साथ जोड़कर उसको बताया गया है। जैसे देखिए दुर, दुर यानी बुरा, कठिन, और दुर्बल, दुर्गम, दुर्दशा। अ नहीं या अभाव किसी चीज का, अन, अन्याय, अन्याय, अज्ञान, अज्ञान, अधर्म। इसी तरह अप अर्थ होता है बुरा, हीन, अपमान, अपयश, अपवाद। अति, अधिक, अत्यंत, अतिरिक्त, अतिक्रमण। अनु, समान, पीछे अर्थ होता है ये, और ये लग जाता है जब रूप में लगाया हमने अनु तो अनुरूप, राग में लगाया अनुराग, करण में अनुकरण।
अधि, यानी अधि का अर्थ होता है प्रधानता या ऊपर की ओर। तो अधिकार, अधिपति, अधिनियम। आ, उल्टा या तक से लेकर, जैसे आजन्म, जीवन भर, आजीवन, आगमन, आमरण, प्रति, सामने, उल्टा, हरेक, ये अर्थ हैं। प्रतिकूल, प्रत्येक, ये प्रति जमा एक मिलकर बना हुआ है, प्रत्येक, प्रतिदिन, प्रतिनिधि। सु माने अच्छा, सुपुत्र, सुकन्या, सुकर्म, सुशील। प्र आगे, प्रबल, प्रयत्न, प्रमुख। वी वी का अर्थ होता है कि हीनता या विशेष। विमुख, विदेश, वियोग। चलिए, ये कुछ संस्कृत के उपसर्ग हैं और अब कुछ हम हिंदी के उपसर्ग पढ़ लेते हैं। अध, आधा, यानी अध पका, अधमरा, अध खिला। आधा पका हुआ, अधमरा मतलब मरे के बराबर, आधा मरा हुआ, अध खिला यानी आधा खिला हुआ। तो ये बीच वाले अर्थ हैं और यहाँ पर उपसर्ग जोड़कर बताया गया है कि किस तरह से मूल शब्द में जुड़कर उसकी अलग ही विशेष पहचान बन जाती, अलग ही अर्थ निकल जाता है उसका। कु, बुरा, कुपुत्र, कुचाल, कुढंग। अन, अब अब मीनिंग है अनजान, अनहोनी, अनमोल। भर यानी पूरा, भरपूर, भरपेट, भरसक। उन, एक कम, यानी जैसे उनसठ, साठ में एक कम, उनचास, पचास में एक कम, उनतीस, तीस में एक कम। अभाव, निषेध, अज्ञान, अछूत, अचेत, अथाह। नि माने रहित, और नी जहाँ लग गया निहत्था यानी हथियार के रहित, निडर, डर के रहित, डर के बिना, रोग के आगे निरोग। चलिए अब हम उर्दू के पढ़ लेते हैं कुछ, जैसे बे, बे जहाँ लगता है मीनिंग होता है रहित, और बेइज्जत, बेखटके, बेवकूफ, बेकार। इसी तरह बद, बुरा मीनिंग है इसका, बदनाम, बदकिस्मत, बदतमीज, बदहाल। ला, अभाव, ला इलाज, ला वारिस, ला जवाब।
ना ना पसंद, ना समझ, ना लायक, ना उम्मीद। ब ब का मीनिंग है अनुसार, बाकायदा, बाइज्जत, बा अदब। तो आपने इनमें देखा कि इनका अपने आप में कोई भी अर्थ अलग से नहीं निकल के आता और जब ये किसी अन्य मूल शब्द के साथ जुड़ जाते हैं तो एक अपनी अलग ही विशेषता देते हैं। ये देखिए, अपने आप में कोई अर्थ नहीं होता, लेकिन जब किसी दूसरे मूल शब्द के साथ जुड़ते हैं तो एक नया अर्थ देने लगते हैं। तो ये उपसर्ग होते हैं जो किसी शब्द के आगे लगते हैं। Thank you बेटा, हम अगली वीडियो में आपको प्रत्यय सिखाएँगे।